बहुत कम सामान में आसान तरीके से इसे बनाएँ कच्ची कैरी की खट्टी मीठी चटनी। हेलो एवरीवन, मैं Kimi Rathore, आज की बेस्ट recipe में आपका स्वागत है। आज की recipe में हम बनाएँगे कच्ची कैरी से गुड़ वाली खट्टी मीठी चटनी। कच्ची कैरी की ऊपरी परत को छीलकर हमने इस तरह से इसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है और इसकी गुठली को अलग कर दिया है। कच्ची कैरी की चटनी बनाने के लिए हमने दो हरी मिर्च ली है, लहसुन लिया है, अदरक लिया है, एक प्याज लिया है और थोड़ा गुड़ लिया है, हरा धनिया लिया है। मिक्सी के जार में प्याज ऐड कर देंगे, लहसुन ऐड कर देंगे, छील कर कट किया हुआ आधा इंच अदरक का टुकड़ा ऐड कर देंगे, दो कट की हुई हरी मिर्च ऐड कर देंगे। अब हम इसमें कट की हुई कच्ची कैरी ऐड कर देंगे, दो टीस्पून के लगभग गुड़ ऐड कर देंगे, एक टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे, एक टीस्पून धनिया पाउडर ऐड कर देंगे, अपने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। हम इसमें एक टीस्पून नमक ऐड कर रहे हैं, थोड़ा गरम मसाला ऐड कर देंगे। अब हम इसमें एक टीस्पून जीरा ऐड कर देंगे, एक कटोरी धनिया पत्ती ऐड कर देंगे। धनिया पत्ती को हमने साफ पानी से अच्छे से वॉश कर लिया था। अब हम इसे 15 सेकंड के लिए मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। हमारी कच्ची कैरी की खट्टी मीठी चटनी बनकर तैयार है। आप लोग भी इस तरह से कच्ची कैरी की चटनी बनाकर जरूर टेस्ट कीजिएगा। कल फिर मिलेंगे एक नई recipe के साथ। धन्यवाद।